हेलो गाईज क्यासे हो आप सब आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि क्यासे मैंने अपना ड्रैसिंग टेवल और गेनाईज करके रखा हुआ है देखो सबसे पहले जे टोई वॉक्स है इसमें मैंने अपना कुछ जूरी समाल रखा है और जे कंटेनर है जिसमें सब जी बग्यार आती है उसको मैंने पेंट कर लिया है और उसमें मैंने अपनी कुछ क्लिप्स बग्यार रखे हुए हैं जो कभी-कभी जूज में आते हैं और जे फोन बॉक्स है इसको मैंने ओपन कर लिया और एक में मैंने नेल पेंट रखे हैं और एक में लपिस्टिक रखी नेल, मतलब नेल कटर बगारा और कलचर बगारा रखे हुए हैं इन सब को आपको फेंक ना नहीं चाहिए और जे ड्राइफरूट वॉक्स आये थे मिठाई आये थी मिन्ज़ इसमें और मैंने जे डिब्बियां फेंकी नहीं और इसमें मैंने अपनी कुछ क्लिप्स रखे हुई है और इसमें मैंने छोटी-छोटी लिपिस्टिक होती है जो और काजल वगेरा रखा हुआ है और जे डिब्बी जे पिस्टा के साथ आती है इसमें एक मैंने अपने रवड व्यान डाले हुई है और दूसरी इसी तरह के ह उसमें मैंने अपने रखे हुई है और जे वले हैंडमेड पाउच जे मेरी मम्मा ने मुझको बना कर दिए थे अपनी कुछ जुडे की सुईया और रखे हुई है और इसमें मैंने बिंदियों के पत्ते रखे हुई है जे वी एक बहुत अच्छा पाउच बना हुआ है जे हैंड मेड है और जे एक बॉक्स है कंटेनर है इसमें कैंडी आई थी और इसमें भी मैंने अपना कुछ जूरी समान रखा है कुछ एरिंग्स वग्यारा इसमें रखे हुई है और इसमें मैंने अपने चूडियां रखी है और जे एक बॉक्स था जिसमें कस्टर्ड पाउडर आया था उसका रैपर उतार कर मैंने पेंट कर लिया और इसमें अपने कुछ ब्रश वग्यारा रखे हुई है आई ब्रश और ब्लशर वगैरा और जэ話 मेरी किट है जै divy मेरी मम्मा ने बनाकर दी थी इसमें मैं अपना कुछ मेकप का समान रखती हूं। जब मैं अच्छे से रेडी होती हूं तो मैं इसे समान जूज करती zelf बैंगल बॉक्स हैं इसमें मैंने अपने बेवी का कुछ समान रखा हुआ छोटा मुटा सा जब वो कृष्णा